फ्रेंड्स, आज हम आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहे हैं कच्चे केले की कोफ्ता बनाना। कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ हम कच्चे केले की कोफ्ता को बताएँगे, जिससे केले का कोफ्ता अंदर तक सॉफ्ट बन के तैयार होगा। तो चलिए वीडियो बिना स्किप किए आप वीडियो को पूरा देखिए, पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए देर ना करते हुए हम इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। केला का कोफ्ता बनाने के लिए हमने यहाँ पे कच्चा केला, छः कच्चा केला लिया है, जिसको हमने अच्छी तरह से धो लिया है। मार्केट में बहुत इजली अवेलेबल है। अब हम इसे कुकर में उलाए उबालेंगे तो इसे ऊपर वाला पार्ट और नीचे वाला कट करके हम कुकर में डाल देंगे और चाय वाले कप से हम डेढ़ कप पानी डालेंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बहुत जल्दी केला जो है उबल जाता है। अब इसमें हम एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज भी डाल देंगे कटोरी में इस तरह से, ताकि एक ही साथ ये उबल जाए। इस तरह का उबला हुआ प्याज से कोफ्ते में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसे बंद करके हम दो सीटी लगा देंगे। दो सीटी लगने के बाद देखिए कुकर को हमने ठंडा कर लिया है। अब इसमें से हम प्याज को अलग कर देंगे। इसे चम्मच से हम मैश करेंगे तो ये बिल्कुल पेस्ट जैसा बन जाएगा। तो इस तरह से आप इसे चम्मच, कभी-कभी थोड़ा यदि कम उबला रहे तो आप इसे एक बार मिक्सी में चला लें। अब यहाँ पे हम केला को निकाल लेंगे और केला को पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। और देखिए यहाँ पेस्ट जो है बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसे हमने हल्का सा मिक्सी में चला दिया था। अब यहाँ जो है केला को हम छील लेंगे, सभी केला को। तो देखिए इस तरह से हम केला का छिलका जो है आराम से उतर जाता है, बिल्कुल बहुत ही अच्छा उबल चुका है केला। तो इसे हम एक एक करके सभी केला को छील लेंगे। इस तरह से बनाया हुआ कोफ्ता बहुत ही टेस्टी बनता है। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको आज का बताया हुआ वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। तो देखिए इस तरह से हमने केला को छील लिया है और छिलका को हम हटा देंगे और इसे हम इस तरह से मैश करेंगे। हम यहाँ पे स्पेचुला से ही मैश कर रहे हैं। यदि आप चाहें तो यहाँ पोटैटो मैशर से भी आप इसे मैश कर सकते हैं। अच्छी तरह से मैश कर दें ताकि गुठली जितना कम रहे उतना अच्छा केला का कोफ्ता अच्छा बनेगा। अब इसमें कुछ स्पाइसेस हम डालेंगे। तो यहाँ पे तीन हरी मिर्च हमने कटी हुई डाली है, एक इंच टुकड़ा अदरक का इस तरह से क्रश करके हमने डाला है और इसमें थोड़ा सा हरी धनिया की पत्ती को कटा हुआ दो मीडियम साइज का प्याज हमने बिल्कुल बारीक काट लिया है, इसे भी हम इसे में डालेंगे। इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। डेढ़ चम्मच यहाँ पे हमने हल्दी पाउडर डाला है, एक छोटी चम्मच हमने धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच गोल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच मिर्चा पाउडर, एक चम्मच नींबू और एक छोटी चम्मच हमने यहाँ पे चिली फ्लेक्स का यूज़ किया है। साथ में बाइंडिंग बाइंडिंग के लिए हम यहाँ पे बेसन यूज़ करेंगे। तो हम पाँच छोटी चम्मच यहाँ पे बेसन डाल रहे हैं। रिक्वायरमेंट के अनुसार थोड़ा कम या ज़्यादा आप डाल सकते हैं। अब हम इसे हाथ से ही इस तरह से मैश करेंगे ताकि बिल्कुल डो की तरह तैयार हो जाए। पानी बिल्कुल यूज़ नहीं करना है, हमें उतना ही बेसन यूज़ करना है जितना में केले के कोफ्ते में बाइंडिंग आ जाए। अब ये बन मिक्स हो चुका है तो हम हथेली के ऊपर तेल लगाएँगे और इस तरह से इसे गोल गोल बॉल्स के रूप में बना लेंगे। नींबू के साइज का हम यहाँ पे बनाएँगे। आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से थोड़ा बड़ा या छोटा कर सकते हैं। तो इस तरह से हम हथेली पे तेल लगा लगा के सारे बॉल्स को तैयार कर लेंगे।
देखिए इस तरह से हमने सारे बॉल्स को तैयार कर लिया है। अब इसे हम फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हमने कढ़ाई में तेल डाल के पहले से चढ़ा रखा है। हमें इसे मीडियम गरम तेल पे फ्राई करना है ताकि अगर तेज़ पे हम फ्राई करेंगे तो ये ऊपर से तो ब्राउन हो जाएगा लेकिन अंदर से कच्चा रह जाएगा। इसीलिए इसे हम लो मीडियम फ्लेम पे ही इसे फ्राई करेंगे। तो देखिए जितना एक बार में एडजस्ट हो सकता है उतना बॉल्स हमने इसमें डाल दिया है। अब इसे हम अच्छी तरह से पकने देंगे। जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाएगा हम इसे पलट देंगे। तो देखिए कलर यहाँ पे चेंज हो चुका है तो इसे हम पहले पलट देते हैं। इस तरह से सभी को हमने पलट दिया है। अब हम इसे इस बार इस तरह से हमें इसे चलाते हुए बिल्कुल ब्राउन कर लेना है। तो देखिए ब्राउन हो चुका है, इसे हम थोड़ा सा और डार्क करेंगे। तो देखिए अब ये बिल्कुल डार्क हो चुका है, आप देख सकते हैं। इतना ही डार्क करना है, लेकिन हमें मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है ताकि अंदर तक पक पक सके। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है इसके अंदर। तो सभी बॉल्स को हम इसी तरह से निकाल लेंगे एक प्लेट में। और जो बचा हुआ कोफ्ता है उसे भी हम सेम प्रोसेस में ही तल लेंगे। तो जो इसका जो तेल है उसी तेल में हम तलेंगे। देखिए इस तरह से हमने निकाल लिया है। बाकी का भी कोफ्ता हमने इसी तेल में फिर से तल लिया है। अब हम इसका ग्रेवी बनाएंगे तो इसके लिए हम इसी तेल का यूज़ करेंगे। तो तेला, तेल थोड़ा ज़्यादा था तो हमने निकाल लिया है, लेकिन फोर टेबल स्पून के बराबर तेल हमने छोड़ दिया है। दो तेज़पत्ता, दो लाल मिर्च और एक छोटी चम्मच जीरा हमने डाल दिया है। अब इसमें हम दो हरी इलायची, एक बड़ी इलायची और चार पांच लौंग का को हमने क्रश करके इसमें डाल दिया है। साथ में हमने जो प्याज का पेस्ट बनाया था उबाल के उसे भी हम इसमें डाल देंगे और इसे हम अच्छी तरह से भूनेंगे तब तक कि जब तक कि इसका कलर जो है सो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। प्याज अच्छी तरह से भुनेगा तो ग्रेवी का टेस्ट अच्छा आएगा, वरना कच्चा कच्चा टेस्ट आने लगेगा। तो आप देख सकते हैं प्याज जो है अच्छी तरह से भून चुका है। तो गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें। एक चम्मच मिर्चा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है। इसे भी हम इस तरह से चला लेंगे। ऐसे मसाला का अच्छा से पका लेंगे ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। और यहाँ पे हम लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। एक टेबल स्पून के बराबर हमने लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है। इसे हम करीब तीस सेकेंड के लिए पकाएंगे ताकि इसका भी कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो जाए। यहाँ पे हम टमाटर का पेस्ट डालेंगे तो टू मीडियम साइज़ का टमाटर का हमने मिक्सी में चला के पेस्ट बना लिया है। इसे भी हम इसमें डाल देंगे और इसे हम अच्छी तरह से पकाएंगे जब तक कि तेल जो है मसाले के अंदर से छोड़ ना दे तब तक हमें इसे भूनना है। लेकिन गैस का फ्लेम हमें मीडियम लो ही रखना है। तो देखिए अब इसमें से तेल निकलना शुरू हुआ है। तो इस अब यहाँ पे हम एक टेबल स्पून के बराबर नमक डाल देंगे और इसे भी 10 से 20 सेकेंड के लिए और पका लेंगे। अब ये मसाला अच्छी तरह से भून चुका है, आप देख सकते हैं इसका तेल जो है बिल्कुल छोड़ने लगा है मसाला। तो अब यहाँ पे हम पानी डालेंगे। तो उसके लिए हम अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से यहाँ पे पानी डालेंगे। हमें जितना ग्रेवी का ज़रूरत है उतना ही डालेंगे। यदि पूरी पराठे के साथ खाना है तो बहुत कम ग्रेवी डालें, थोड़ा सा कोफ्ता भी इसमें पानी सोखता है। और यदि अगर चावल या राइस वगैरह के साथ खाना है तो थोड़ा सा ग्रेवी आप ज़्यादा दें। इसमें उबाल आने दें। देखिए उबाल आ चुका है ग्रेवी के अंदर। अब उबाल आने के बाद हम इसमें सारे कोफ्ते को डाल देंगे। तो एक फोक की सहायता से सभी को हम इस तरह से छेद कर देंगे, इसमें पिक कर देंगे। पिक करने के बाद हम इसमें सारे कोफ्ते को डाल देंगे, जिससे कि इसके अंदर तक इसका ग्रेवी का रस जो है अंदर तक जाएगा और ये काफ़ी सॉफ्ट बन के तैयार होगा। तो सभी बॉल्स को हमने इसी तरह से फोक की सहायता से पिक करके डाल दिया है और इसे हम तीन से चार मिनट के लिए ढक देंगे। बीच में हम एक बार इसे चला देंगे, अलट पलट कर देंगे, फिर से ढक देंगे। अब आप देखिए चार से पाँच मिनट करीब हमने इसे पका लिया है बिल्कुल लो फ्लेम पे। गैस को हम यहाँ ऑफ कर देंगे और यहाँ पे कसूरी मेथी को हमने हल्का सा रोस्ट कर दिया है। हथेली पे इसे इस तरह से मैश करके इसके ऊपर डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। साथ में हम कुछ कटी हुई धनिया पत्ती भी इसे हम डाल देंगे। केले का कोफ्ता बिल्कुल तैयार हो चुका है, इसे हम एक बोल निकाल लेंगे। लेकिन यहाँ पे हम आपको एक कोफ्ता निकाल के दिखाते हैं, ये कितना सॉफ्ट, देखिए अंदर तक इसका ग्रेवी गया हुआ है, ये बहुत सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। ऐसे तो केले का कोफ्ता तैयार है, लेकिन इसे टेस्ट में और भी इन्हांस करने के लिए हम एक ऊपर से तड़का लगाएंगे, जिसके लिए हम तड़का पैन में एक चम्मच देसी घी का यूज़ करेंगे। साथ में हम दो चुटकी करीब दो पिंच के बराबर हम यहाँ पे हींग डालेंगे और साथ में एक चम्मच हम जीरा डालेंगे, खड़ा जीरा हम डालेंगे यहाँ पे। हल्का से इसे पकने देंगे, बहुत डार्क नहीं करना है, हल्का रेड करके ऊपर से हम इसे इस तरह से डाल देंगे और इसे ढक देंगे दो मिनट के लिए, ताकि इसका जितना भी फ्लेवर है कोफ्ते के अंदर आ जाए। दो मिनट ढकने के बाद हम इसे हटाएंगे तो देखिए केला का कोफ्ता जो है बिल्कुल बनके तैयार है। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, मेरे चैनल पर नया आया तो सब्सक्राइब करें। आने वाले बेल आइकन की घंटी को आप ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। कमेंट्स भी करें और शेयर भी करें। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।